दोस्तों, आज बताई जाने वाली मेडिसिन मुख्यतः आँखों, श्वास यंत्र एवं पेशाब संबंधी रोगों में ही उपयोग की जाती है। इस मेडिसिन का नाम है सेनेगा। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर विकास स्वागत करता हूं मेरे channel homeopathy the nature's gift पर। आप वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट कर लें, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए वीडियो का शुभारंभ करते हैं। सेनेगा प्लांट किंगडम की मेडिसिन है और इसे स्नेक what भी कहते हैं। पहले जानते हैं कि सेनेगा हमारे शरीर में कहां-कहां पर कार्य करती है, यानी एक्शन ऑफ सेनेगा। सेनेगा मुख्यतः हमारे श्वास नली एवं फेफड़ों पर कार्य करती है। अब जानते हैं सेनेगा के रोगी की मानसिकता के बारे में। सेनेगा रोगी झगड़ा करने का इच्छुक रहता है। रोगी को अचानक से किसी जगह की याद आ जाती है जो उसने काफ़ी समय पूर्व पहले देखी हो। अब जानते हैं सेनेगा किन किन रोगों के होने पर उपयोग में लाई जाने वाली मेडिसिन है। आँखों के रोग। सेनेगा रोगी की आंखों में ड्राइनेस यानी खुश्की रहती है। आंखों के आगे आग की चिंगारियों के कण दिखाई देते हैं। रोगी बार बार आंखों को पोंछता रहता है। रोगी को कोई भी चीज़ एक की जगह दो दिखाई देती हैं, जिसे मेडिकल टर्म में डिप्लोपिया कहते हैं। सिर को पीछे की ओर झुकाकर देखने पर सही दिखाई देता है। आंख के लेंस में चोट लगने के बाद अथवा मोतियाबिंद कटवा देने के बाद जो फ्रेगमेंट्स ऑफ लेंस यानी लेंस चूर्ण रह जाते हैं, उन्हें शीघ्र शोषण करने के लिए सेनेगा बहुत ही बढ़िया मेडिसिन रहती है। इसका उपयोग ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा Senega diplopia, dry eye syndrome, hyperphoria, blepharitis इत्यादि रोगों में भी बहुत ही बढ़िया मेडिसिन रहती है। श्वास यंत्र रोग। सेनेगा रोगी को सूखी खांसी होती है। रोगी के फेफड़ों और श्वास नली में बलगम जमा रहती है। बलगम लेसदार, गोंद के समान एवं सख्त होती है। छाती से गड़गड़ाहट की आवाज़ आती है। रोगी बार बार गले को खकार कर बलगम को बाहर निकालने का प्रयास करता है, लेकिन असमर्थ रहता है। बिल्कुल थोड़ी सी मात्रा में बलगम निकलती है। रोगी को छाती में भारीपन महसूस होता है। ऐसा लगता है मानो जैसे किसी ने छाती पर कोई भारी भरकम सामान रख दिया हो, जिससे रोगी को सांस लेने में परेशानी होती है। रोगी को खांसने, छींकने, छाती पर दबाव डालने और दाईं ओर करवट लेटने पर दर्द होती है। ऐसी परिस्थिति में सेनेगा का उपयोग करने से रोगी को राहत मिलती है। इन लक्षणों के चलते सेनेगा अस्थमा, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस और निमोनिया जैसे रोगों में लाभदायक मेडिसिन रहती है। इसके अलावा ऊंची आवाज़ में बोलने पर, चिल्लाने पर व्यक्ति को वोकल कॉर्ड्स का पार्शियल पैरालिसिस यानी स्वर यंत्र का आंशिक पक्षाघात हो जाता है। यहाँ पर भी सेनेगा बहुत ही बढ़िया मेडिसिन रहती है। पेशाब संबंधी रोग। सेनेगा रोगी को लगातार पेशाब करने की इच्छा बनी रहती है। पेशाब करने के पहले और बाद में जल जाने की तरह असहनीय यंत्रणा होती है। लगातार पेशाब का परिमाण मात्रा घटते जाते हैं और पेशाब में श्लेष्मा के टुकड़े मौजूद रहते हैं। ऐसे में सेनेगा को उपयोग करने से अच्छे परिणाम मिलते हैं। दोस्तों, अब आखिर में जानते हैं कि बताए हुए रोग लक्षणों के मिलने पर सेनेगा को किस तरह से उपयोग में लाना चाहिए। बताए हुए रोग लक्षणों में आप सेनेगा को 30 पोटेंसी में उपयोग करें। दो से तीन ड्रॉप्स को सीधे जीभ पर डाल लें या फिर एक चम्मच पानी में डालकर पी लें या फिर 30 से 40 साइज़ की ग्लोब्यूल्स में डालकर 3 से 4 ग्लोब्यूल्स को मुंह में रखकर चूस लें। ऐसा आपको दिन में तीन बार दोहराना है। आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video and wait for the next one. Till then, healthy India, happy India.